भारत हमेशा की तरह सबसे आगे रहे अभी भारत नहीं एक ऐसी चीज़ डवलप करी है जिससे कैकी क्रिप्टो के जितने भी फ्रॉड्ड हो रहे हैं जो वॉलेट्स के फ्रॉड्स हो रहे हैं उनको मोनेटर किया जाएगा और जो फ्रॉड्स हैं इंडिया में अभी क्रिप् वजीरेक्स से उन्होंने भी बहुत बड़ी पार्णर्शिप करी है, जो आज तक मैंने भी कभी भी एक्सपेक्ट नहीं किया था, कि ये ARIFAC के साथ काम करने वाले हैं, असान भाशा में अभी और भी ज्यादा सिक्योर्टी बढ़ने वाली है, और भी ज्यादा ध्यान रखा जाएगा, क्रिप्टो करंसी अकाउंट्स का, वालेट्स का, ये मैं थोड़ा और डिटेल में आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूँ, लेकिन ओवरॉल हम ये कह सकते हैं, कि वजीरेक्स ने गौर्णन के साथ और भी अच्छे तरीके से गहरे तरीके से हाथ मिला लिय हैं, तो अगर आप भी वजीरेक्स यूजर हैं, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्णन नीज होने वाली है, क्योंकि यही कुछ कारण है कि क्यों डब्यूरेक्स का प्राइस ऊपर जाने वाले है, या फिर वजीरेक्स की अडॉप्शन और भी जादा बढ़ने हैं, तो ओवरॉल में आपको एक सजेशन देना चाहता हूँ, अब भी जैसे कि बेर मार्केट चल रही है, तो क्रिप्टो विंटर सीजन चल रहा है, तो इसका मतलब यह नहीं है कि क्रिप्टो कंसी खतम हो चकी है, या फिर मार्केट खतम हो चकी है, आपने ध्यान रखना ह कि यह कैसा समय है, जब हमने या तो accumulation करनी है, या फिर developments करनी है, या फिर इसको आसार भाषा में यह बोला जाता है कि नए प्रोजेक्ट को होजना, या फिर नए प्रोजेक्ट को build करना, तो यह समय फिर वापिस आएका जब build run आने वाल है, जिसके बीच में आप देख सकते entities in India for AML and CFD, अब AML का मतलब यहाँ पे clear है कि anti-money laundering, और खास कर यह इन्होंने partnership इसलिए करी है, ताके crypto currency को लेकर money laundering ना हो, या फिर कोई भी illegal activities ना हो, तो actual में ARIFAC, एक private partnership है, तो यह दोनो private-private partnership framework के उपर काम करने वाले हैं, जिसमें banks, NBFCs, और भी कई सारे ऐसे कार्स या फर ऐसे कार्स भी आ जाते हैं, NPCI यानिके UPI, तो ऐसी जितने भी payment systems हैं, जितने भी लगलग sectors हैं, उन सभी को monitor किया जाएगा, track किया जाएगा, and hopefully अगर इस सिरिके से काम चलता है, तो हमारी जो UPI की transactions हैं, वजीर X की उपर वापिस आ सकती हैं, थोड़ा सा और government का support चाहिए, जिसकी हम already बहुत लंबे समय से वेट कर रहे हैं, hopefully ये सब कुछ आसान हो जाएगा, वजीर X की उपर, हलाकि सबसे बड़ी जो दिक्कत है, वो TDS की है, या फिर फीस की है, फीस थोड़ी जादा है, लेकिन 100.500 चलती है, फीस इतनी, लेकिन जो TDS कर जाता है, अगर हम किसी cryptocurrency को sell करना चाहते है, आईनार के बदले में, तो वो सबसे बड़ी problem होती है, तो लगताथ जो cryptocurrency platform, वजीर X से कुछ ना कुछ नई updates दे रहे हैं, जैसे कि आपको last time बताया था, कि अभी जितने भी तरह के withdrawals है, वो शुरू कर दीगे हैं, जितने के मतलब जितने भी यूजर से हैं, उन्हों सभी के लिए शुरू कर दीएगे हैं, और इसी के साथ साथ अभी government के साथ भी काम कर रहे हैं, ऐसी private entities के साथ भी काम कर रहे हैं, जो हमने आज देखा, air effect के नाम से, इसी के साथ हमने यहाँ एक और चीज़ देखी है, जो वजीर X का कहना है, इन हमें exchange run करने का कोई फायदा नहीं है, अगर crypto currency की volume ही नहीं आती है, तो शायद हमें exchanges सारे एक दो साल के लिए बंद कर देने चाहिए, क्योंकि इसका जबसे बड़ा reason तो यह है, कि हमारा TDS ही बहुत ज़्यदा लग चुका है, 1% का TDS, 30% का tax, हालकि अभी bear market चल दिया है, इ तो इसमें कहें कि जो crypto wallets हैं, उनको monitor किया जाएगा, इसी के साथ जो Indian ministry of home affairs हैं, उनको alerts भी बेजे जाएंगे, अगर कोई भी irregular transaction होती है, अब irregular का मतलब यह भी है, कि जो anti money laundering में आती है, या फिर इसी के साथ हो सकता कि कोई transaction बहुत ही बड़ी हो, unexpected सी transaction हो, या फिर कोई transaction ब लीगल activity ना करी जाए, अब इसके पीछे main reasons के हैं, हमारा एक दो दिन पहली data आया था कि इंडिया में सबसे जारा volume से crypto currencies की, हाला कि हम volume नहीं देख पा रहे हैं Indian exchanges की उपर, लेकिन actual में इंडियां की जो transaction volume वो सबसे जारा है, पूरे world में, तो यही करने की government भी ढूंट रही है कि यह पैसा अगर है तो जा कहा रहा है या फिर पढ़ा कहां पे है, तो यह सब कुछ कैसे ट्रैक करने वाले है, criminal activities को कैसे ट्रैक करेंगे, वो करेंगे CIAT के द्वारा, जिसका मतलब है cryptocurrency intelligence and analysis tool, यानि कि अपना खुद का develop किया हुआ टूल है हमारे इंडिया का, तो यह जो अगर कोई भी किसी भी तरह का cyber crime होता है, तो हो सकते कि आपके साथ भी ऐसा हो, आपने किसी project में investment कर दी हो, लेकिन पैसा कहां पे गया, कहां से निकाल लिया गया, तो इन चीज़ों का पहले हमें नहीं पता चलता था, लेकिन इस tool के द्वारा हर एक चीज़ को track भी किया ज आएगा, तो ये ऐसी development क्यों करीगी है, तो एक्चल में हमारा इंडिया का software engineer था, जिसने एक लाख बीस हजार डॉलर invest किये और उसके साथ crypto fraud हो गया, तो एक्चल में किसी ने उसको guide किया था, ये बोला था कि इसमें investments करते हो, लेकिन जो भी amount डाला गया, वो deposit करने के बाद withdraw नहीं हुआ, तो ऐसे कई सारे scams चलते रहते हैं, जिसमें P2P scams भी काफी सारे हैं, बाइनस के उपर हम सब ही ने phase किया कि बाइनस के उपर ऐसे scams चलते ही रहते हैं, यही कारने के ऐसे tools develop करने की जरूरत पड़ी, और हमने ये भी देखा कि government गुर्गाओं की उनका cryptocurrency market को लेकर, या फिर web 3 को लेकर, हर एक व्यक्ति को कुछ ना कुछ knowledge जरूर होनी चाहिए, क्रिप्ट करने के लेकर, क्योंकि इसमें potential भी है, लेकर उतनी ज़्यादा risk भी रहता है, अगर हमें information ही नहीं है, अगर हमें कुछ भी knowledge नहीं है, तो एक हमारे government official जो गुडगाओं अगर बार बार इन्वेस्ट करते जाएंगे, तो रिटर्न मिलते चले जाएंगे, तो इन्होंने 40 लागे कठा लगा दिया, कि शायद इसके उपर amount मिलेगा, शायद ये खुद की बेवकूफी भी है, ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि इनका लालच धीरे धीरे बढ़ाया 50,000 इन्वेस्ट करवाया गया, उसके बदले में 95,000 दिये गया, यानि कि दो गुना amount मिला, जिस कारण इन्होंने सोचा कि शायद मुझे अभी जाद amount भी डालना चाहिए, तो दोस्तों मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, ऐसे किसी भी fraud में नहीं आना, scam में नहीं आना, खु वजीरेक्स अभी बहुत बड़ी लावल पे काम कर रहे है, इसी के साथ इंडियन गौर्मेंट ने भी ये टूल जनरेट किया है, टूल अपना खुद का अपना है, मोनीटर करने वाले हैं, और जो scams के हमने बात करी है, कि गुडगाओं में भी scams हो, और भी काफी सारे scams ह इसी के साथ इंडियन एक्षेंज जो वजीरेक्स है, उनके CEO ने clearly बोल दिया कि हम एक्षेंज को बंद कर देंगे, अगर आप हमारा TDS नीचे नहीं लाओगे, TDS नीचे होगा, तो कोई भी शायद इस पर ट्रेड भी नहीं करने वाला है, और ऐसे एक्षेंज को रन करने का कोई भी फायदा नहीं है, लेकिन अगर आपको किसी भी और कॉइन के बारे में प्रोजेक्ट के बारे में, क्सेंज के बारे में इनफोर्मेशन चाहिए, नीचे कमेंट करो, नेक्स वीडियो में कबर करोँगा, वरना आपको टैलगराम के इबार इनफोर्मेशन फॉर देने वाला हूं ताकि आप कोई भी अब्डेट मिस ना करें आप अभी भी जाके चेक कर सकते हर एक अब्डेट आपको टाइम टो टाइम सबसे पहले मिलने वारी है उमीद आपको ये वीडियो अच्छा लगाओगा प्लीज लाइक आए शर्द इस वीडियो और इसके साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेले के दबालीचे ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद